हालो फ्रेंब्स मैं आर्थी आदिमानुकिजन्स मैं आप लों का एक बार फिर सिंट हो गते हैं रोज रोज एक जैसे समुसे कचोड़ी खाखा के बोर हो जाएं और कुछ नाया खाने का मन करें उस ताइम पे आप बनाएं आलू के बहुत ही टेस्टी चटपट एक दम क्रिस तैयार हो जाते हैं और अगर आपने एक बार इने बना दिया तो आपके बच्चे समुसे छोण हमेशा इसे ही बनाने की जित करेंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आलो के बहुत ही टेस्टी चटपटे से रोल्स इस रेस्पी को बनाने के लिए मेजरिंग कप से एक क बनके तैयार होगा आप ऑईल की जगा पे घी का यूज भी कर सकते हैं और को अच्छे से आटे के सांथ में मिक्स कर देंगे और इसका अब हम टाइट डो लगा के तैयार करेंगे थोड़ा थोड़ा करके आपको पानी जालना है ध्यान रहे डो आपका एकड़म टाइट होना चाहिए अच्छे से मैश कर लिए आप चाहा तो ग्रेट करके भी ले सकते हैं लेकिन आलू में एक भी बड़े पीसे नहीं रहना चाहिए आलू को मैं अच्छे से मैश कर लिया है तो एक मैने लिए हरी मेच एकदम फाइन चौप करके लिया है एक चौथा ही चमच हल्दी पाउडर डालेंगे आधा चमच चिली फ्लेक्स आप इसकी जग़ा पर लाल मेच पाउडर भी डाल सकते हैं आधा चमच जीरा एक चोड़ी चमच मैस मैट कर रही है चाट मसाला बहुत ही चटपटा इससे स्टफिंग बनके तैयार होगी दो टेवले स्पून हरा धन्या डालेंगे आप चाहें तो प्याच को भी एकदम फाइन चौप करके डाल सकते हैं एक चौथा यह चमच नमक डालेंगे नमक हमने दो टैयर किया है उसमें भी डाला है और चाट मसाला डाला है तो आप अपने टेस्ट के अकोर्णिग नमक डालें है सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करनेंगे स्टफिंग के सामक में स्टफिंग हमारी एक दम तैयार है 15 मिनेट हो चुके हैं और यह आटा भी हमारा अच्छे से सेट हो गया है तो एक बर वापस से मसल लेंगे आटे को में वापस से मसल लिया है तब इसके हम एककोल साइज की छोड़ी बॉल्स बना लेंगे इस साइज के आपको बॉल्स बनानी है सभी बॉल्स हमने बनाके तैयार कर ली है तो इसमें से हम एक बॉल लेंगे और बाखी आटे को कवर करके साइड में रख देंगे चक्रे के उपर थोड़ा सा सुखा मैंदा डस्स करेंगे लोई को रखेंगे और इसे अब हम बेलेंगे और जिस तरीके से हम समोसे के लिए बेलते हैं वैसे ही आपको इसे बेल के तैयार करना है गोल नहीं बेलना है इस तरीके से बढ़ाना है इतना पतला आपको इसे बेलना है, अब ये मैंने लिया है, नाइफ, नाइफ के हल से इस तरीके से इसमें हम, नीचे साइड में कट लगा देंगे, पूरा लास तक आपको कट नहीं लगाना है, साइट का कॉर्णर थोड़ा से छोड़ देंगे, इसके उपर एक चमच, स्टफिंग रखेंगे, और उपर से कवर करेंगे, साइट साइट से भी से कवर करते जाएंगे, एक दमच्छे सापको इसे चिपकाना है, रोल करते जाना है, साइट के आठे को पहले दबादे, इस तरीके से, पूरा लास तक रोल करना है, आप चाहें तो लास में इसमें हलका सा पानी अप्लाई कर सकते हैं, जिससे कि जब आप इसे फ्राय करेंगे, तो यह ओल में खुलेगा नहीं, कि लग रहा है, किटना बढ़ियां देखने में, साइट का और को अपको इसे वापस से अच्छे से कवर कर देना है, निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे, एक और रोल में आपको ऐसे बना के दिखाती हैं सुख्याटे में डस्ट करेंगे और इससे आपको पहले समोसे की तरफ बेल लेना है नीचे साइड में पहले कट लगा देंगे लास्ट का कॉर्णर आपको जॉइंट रखना है इस यह रोल हमारे लुक वाइस भी देखने में बहुत ही अट्रेक्टिव लगते हैं तो एक बार आप इने ट्राइजरू करें यह हमने लिए स्टफिंग स्टफिंग को इस तरीके से रोल का शेप देखे रखना है और उपर से कवर कर देना है साइड साइड से भी आप इसे कवर करते जाएं रिगदम अच्छे से दवाना है एकदम हलके हाथों से आपको इसे राउंड करते जाना है फकिलास्ट में हम हलका सा पानी अप्लाई कर देंगे जिसे की ओइल में खुलेगा नहीं रोल हमारा और देखें लग रहा है कितने बढ़िया इस मारे देखने में तह इसे ही अपने सभी रोल्स हैवसरिया बना कर लिए सब्समें बनाके तैयार कर लिए तो इनने भम फ्राय करें तो जलते हम अगली प्रोसेस की तरफ को तरफ को फ्राय कने के लिए आलख हमारे अच्छे से गरम हो चुका है तब इसमें हम एक кіकिंव कर के रोल्स को डालेंगे और जब अपको आप ये रोल्स को फ्राई करें, तो आपको अच्छा गरम होना चाहिए गैस को फिलेंगे मेडियम ही रखना है, आपको ये रोल्स को फ्राई करते समय जिसे के रोल्स आपके अंदर तक अच्छे से क्रिस्पी हो जाए एक बार पलटा देंगे सभी रोल्स को और दोनों साइट से हलका गोल्डन होने दख रोल्स को अपको फ्राय करना है रोल्स हमारे अच्छे से फ्राय हो चुके हैं कलर भी हलका गोल्डन हो गया है तो निकाल लेंगे सभी को और ऐसे यह अपने बाकी बचेवे सबी रोल्स को भी फ्राय कर लेंगे हल्का गॉल्डन होने तक रोल्स को आपको फ्राय करना है आलो के बहुत ही टेस्टी चटपटे क्रिपी रोल्स हमारे तएयार हैं तो एक बार आप इस रेस्पी को ट्राय जरूर करें और रेसिपी अच्छी लगए तो ज्यादा ज्यादा फैमली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें चैनल को सब्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें तो हम फिर में लेंगे एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू फ्रेंड्स